जबलपुर जिले में गुरुवार का दिन इस सीजन का सबसे ज़्यादा गर्म दिन साबित हुआ गुरुवार को जबलपुर का धिक्तम तापमान 43.2 डिगरी सेल्सियस दर्च किया गया जो सामान इसे 3 डिगरी सेल्सियस अधिक था पुरे प्रदेश की साथ जबलपुर जिले में भी भीषण गर्मी पढ़ रही है अप्रेल के अंत में ही कई जिलों में पारा 45 डिगरी तक जा पहुँचा है ऐसे में मौसम विग्यानिकों ने गर्मी के तेवर और तीखे होने की संभावना विक्ट की है मध्य प्रदेश में पढ़ रही भीषण गर्मी के तेवर आने वाले दिनों में और भी तीखे होने वाले हैं गुरुवार को जबलपुर का धितम तापमान 43.02 डिगरी सेलसेस तक पहुँचा मवसां पेग्यानिकों की माने तो गुरुवार का दिन इस वर्ष अप्रेल महा के सभी दिनों में सबसे ज़्यादा गर्म दिन साबित हुआ वही नियुन्तम तापमान 25 डिखले सेलसेस तरच किया गया जो सामाने से तीन डिगरी अधिक है और ये आज का दो तापमान है वो इस साल का सबसे अधिक है गतवर्ष आज के दिन 42.2 रिकॉर्ड किया गया था और अगर पिछले 3-4 साल की बात करें तो अपरेल मा इस साल का सामाने से अधिक गरम था इसको इस प्रकार समझ सकते हैं 2019 में अपरेल मा में सिर्फ 20 डिन तापमान 40 से उपर गया था जबकि 2020 में सिर्फ तीन दिन तापमान 40 से उपर गया था, 2021 में आट दिन तापमान 40 से उपर गया लेकिन इस साल 28 दिनों में से 27 दिन तापमान 40 से उपर गया अप्रेल माँ इस महा अब तक जबलपुर में अधितां दापमान 40 डिगरी से उपर ही बना रहा, अब जब पारा 43 डिगरी तक जा पहुँचा है, तो आम जन जीवर भी प्रभावित हो रहा है, तेज हूप और गर्म हवाओं की वज़ा से लोग हलाकान हो रही है सर, आज गर्मी देखके हाल वेहाल हो रहा है, बहुत ज़्यादा अप्रेल के महीने में ऐसी गर्मी पढ़ रही है, जो मई में नहीं पढ़ती रही, 40-42 डिगरी पारा जा रहा है, सूरज देवता और नीचे आते जा रहे है, बिलकुल सरीर में दर्द, पंखा, कूलर तक क काम नहीं कर रहे है, बहुत ज़्यादा परिशान इस गर्मी को देखते हुए तो, अब तो ऐसा लग रहा है कि कब जल्दी से बारिश आ जाए, गर्मी काफी बीसल पढ़ रही है, कहीं आने जाने की इच्छा नहीं होती, बिना गमचा लगाए, लिकला नहीं जाता, मौसम विग्यानिकों की माने तो सभी चक्रवाती घेर समाप्त हो गए हैं, जिसके बाद मौसम में नमी पूरी तरह खत्म हो रही है, ऐसे में हवाईं भी सूखी और अधिक गर्म हो जाएंगी, इससे लूक अप्र को बढ़ जाएगा और तापमान में भी बढ़ोतरी होने की संभावना है